सारी इटे ले आए आप नीचे जो उपर थी सारी आ गई यह किसा हो जाएगा नीटों से जो इटे रख्या आपने जैसे नतलवी यह वाला ना यह किसा यह हो जाएगा आज संडे आज संडे कि वज़ा से हो गया ना सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल मीरा देवी मंडियारी व्लोगर में तो कैसे हो सब लोग मैं उमीद करती हूं आप सभी अच्छे होंगे और अभी दोपैर के बारा बद गए हैं तो आज हमारे मिस्त्री भ और सबसे पहले काम हो रहा है आज हमारे ब्रामदे से सुरू तो मैंने आपको कई बार बोला है वीडियो में कि हमना अपना ब्रामदा बंद करवा रहे हैं तो मिस्त्रियों ने यहां पर इंटे रख ली है और इंटे न थोड़ी सी थी हमारे उनने बोला कि इतनी है इनको लगा लेते हैं तो यहां पर हमारा ब्रामदा बंद होने शुरूफ हो गया है और इंटे आमारी थोड़ी सी थी ना तो आज सुबे हम जा रहें थे इटे लाने को लेकिन आज था संडे हमें तो द्यान ही नहीं था कि आज संडे है तो गाड़ी वाले को बोल दिया था और नहीं को भी cray नहीं तो गाड़ी वाल भी जा रहा था रास्ते में अाचानकी से नहीं मेरी भाई ने फोन किया पे बढ़ेग का मकाम कर ना है बभाद में वाली तो बाध में डाय लाकूलि को काम श o जाएगारा लोग विशुकायदी नाय। सब्सक्राइब felly जाएगे। तो अभी आधम ना ये पहले बाला जो पूरसन है मतलब एक एक पॉर्शन करके इसको चिनाई करेंगे तो यहां पर पहले पूर्शन की चिनाई हो रही है आध और अभी नेटों से पता चलेगा कि एक पॉर्शन हमारी हो जाएगा कंप्लीट यह नहीं और मिस्त्री लोग आए हैं हमारे तीन लोग है और यह तीनों बिहार की है मिस्त्री है है 36 गट के हो आप अच्छा 36 गट लेंगे हैं कितना काम कर रहे हैं और अब हमारा ब्राम्दा बंध हो जाएगा ना तो लंगूनों से तोड़ा सा शुटकारा मिल जाएगा तो नुख्शान करेंगे ही अंदर नी अब आप आएगा ने तो अंदर भी आ जाते हैं तो अब इन्टेवी लानी है और अब जो गेट बनाने है वह बी जब पूरी तरह से बन जाएगे तो अब यहां पर खड़ी हूं मिस्त्रियों से तो मेरी बाते करते करते ही हम पे मिस्त्रियों ने एक कॉलम तो जो है ना चिनाई का कंप्लीट कर लिया है लगभाग अब दो तिन रदे लगेंगे उपर को मेरे क्याल से क्योंकि तीन फीटा हाइटर कर रहे है हम इस तो उपर लगेंगे फिर हमारे जाए तो यहां पे चि सब्सक्राइब करेंगे इंटों से थोड़ी सी बसी हुई है और भी मिस्त्रियों का लंच का टाइम भी हो गया है तो मैं अपर रहेंटी पहले खाना खालो मिस्त्री बढ़ रहा हमारे की इंटे पहले उठातर के वारत लेते हैं उसके बाद खाएंगे खाना तो वहां पे क ही यह रहें ही रहें हैं तो आफिट लन्च्पी भी हो गए मिस्त्री आने खान खाली है और हमने खाना खाली तो गषाने के पूद्धिया भी इनको लगाएंगे देखते हैं यहां पर कितनी होगी इनकी चिनाई और हरदीप ना आज फिर से यहां पर कलमें लगाने लगे हैं तो इसको ना भी बहुत सारी पौद्ध है लगाने को ही तिये पिर से जो वेजी हैं पौद्धेशेब के और ना स्पती और चैरी की कलमें भी बेजी है साथ-साथ में उसने तो वह सब लगाने होंगे इसको अब लगए है यहां पर अपने ड्यूटी पर और मैं तो यहां पर थुरा सा सर्वे करने आई हूँ मैं तो यह काम करने पाऊंगी कलमों का तो एक्सपिरियेंस इस कोई हो गया है बाकि जो तो यहां पर नीचे इन वाले खेतों में है और अभी तो इनका पतन लग रहा है कि यह लगे है कि नहीं पर लग जाएंगे यह क्योंकि इनको न हमने पानी भी बढ़िया दिया है मतलब खुला पानी डाल दी है इनको बाकि अभी जो पौदे हमें लगाने होगे ना तो हमे पिझे जनने 3 बज़ रहे हैं और यहां पर मिस्त्रियों ने इतनी चिनाई चयोंगत बंध होगगे है तो यहां पर हमारे मिश्ट्री ना रेता चान रहे हैं और यह थोड़ा अलग तरीके से रेता चानते हैं यहांच में पकड़ा हुआ है नोने ऐसे चलनी को और तब इसको इला करके चान रहे हैं और हम ना दूसरे तरीके से रेता चानते हैं हम क्यारती चानियोगे चलनी बनाई भी शुट्र मिश्टी चने लगाएं इन Аलाओ । प्रवाइब करते हैं यह तो उनका रेट वाना उस हिसाब से होता है और जो हमारे आप लोकल मिस्तरी होते हैं उनका ध्याड़ी का हिसाब होता है तो पांच बजे चूटी करके जाते हैं और इन्होंने बस में जाना था तो तब चले गए और रेता चान करके रख लिया इन्ह सब्सक्राइब करना है हमें बीच में गेट आएगा और इस तरफ को भी जाड़ा आएगा हमारा यांपे तो बीचनाई भी रह गई है करने को भी तीन्चार दे और लग जाएंगे तो अब ना हमाले टैंशन सब्सक्राइब हो जाएगी वैस्चित मैं अकेली रह लेती हू बहुत ही कम हो जाएगी अब मेरी टेंशन भी और आज ना बादल आने लग गए हैं आसमान में तो बारिस तो पता नहीं होगी कि नहीं प्रवैसे बादल बताये हैं अभी एक अफ्ता ऐसे बादल बताये हूँ है तो वह भवान जी अभी ना आब बारिस मत देना आज की र रहा था लेकिन उसका तो काम ही कंप्लीट में हो रहा है और मुझे भी बरतन बगेरा दोने हैं तो सारा दिन के रखे हूँ है अब तो मेरा थोड़ाशा और काम बढ़ गया है मिस्ट्री भी आ रहे हैं तो खाना नहीं बरतन भी ज्यादव होंगे दोने को तो अब हमारी न कोनों ने कॉमेंड करके लिखा था लिखा था कि बाबी जी आपके गाओं में मिस्ट्री लगी है पलस्तर करने को और उनके मिस्ट्री है तो आप उनखो फूछ लेना को आपने लिखा कर आ दी तो अब मैंने यहां पर आत्मी लिया हुआ है और यह तुर्पाल जो है तो यह मुझे वहां पर पीछे रेते के ऊपर रखना है और ऐसे तो हमने रोज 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 वहां पर रखाऊ हो होता है रेता रखने के लिए लेकिन आज ना उस तुर्पाल वे मिस्ट्यू ने रेता चान करके रखा हुआ है और उपर चे वह तुर्पाल से वह चाना वो रेता डख लिया है तो अब मैं इस तुर्पाल से जो पीछे हमारा देता है ना उसको भी डख लूँगी क्योंकि मौसम हो रहा है तो अगर बारी सोगी तो पिर रेता हमारा हो जाएगा तो चानने को त है तब वह आया नहीं है उसका तो सारा जिनों अई पेल लग गया तो रेता तो मैंने डख करके रख लिया है और यहां पर पीछे दिख रहा है कच्रा जैसा तो यह तो भी बाद में उठेगा जब यहां पर हमारी चिनाई कंप्लीट हो जाएगी कल हो जाएगी तो बैगर म दो लगती है मतलब उसको तो फोटी मिल जाएंगी अभी हमारा काम बड़ा हुए न एक तुफ़ादे लगाने को हैं पर दूसरे अभी हमारे मिस्त्री भी लग गया है और अब ना हमारे पास अभी बारे बन दे हैं क्योंकि अभी थंड कम हो गई है तो अभी छे बजगे ह अभी तक बारे बांद आया हमने इनको अभी बात देंगे अंदर और अगर ऐसे बारिस बगएर होगी ना तब थोड़ा सा मौसम फिर से चेंज हो जाएगा मतलब ठंड का हो जाएगा मौसम अभी तो गर्मियों का इमौसम बन गया है तो यही थी मेरी आज की वीडियो और